Hello Friends, I am Rajit Padal, आप देख़र हैem Technical Europe Channel में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताने वाला हूँ कितने कीवर्ड कीवर्ड के SEO difficulty में आपको काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए कितना keyword आपका है, इसका search volume कितना होना चाहिए, इसकी website का कैसे analysis करना है, कैसे आप इसको website को analysis करेंगे, other आप competitor website को कि उसके में आप जो keyword आपने find किया उस पर आप growth कर पाएंगे की नहीं कर पाएंगे, उस पर आपको ब्लॉग क्रेट करना चाहिए या बैफसाइट बनानी चाहिए कि नहीं बनाना चाहिए इसमें आज फुल व्यूडियो लेकर आया हूँ कि आपको कैसे चेक करना है उस कीवर्ट का एस्चु डिफिकल्टी और सर्च वलूम मैं आपको इसमें एच्रेप भी क्या मुज़ु डिफरेंस रहता हो न हने इसमें आपको बसाहिए मैं कैसे कैसे कारनी ढार की कि वर्टय को फइंड करना और गूगल पर कैसे फाइं करना करना है कि उसमें आपको वर ना चाहिए कि नहीं करना चाहिए करेंस के स्वक्रीब को 1 share and comment करें ओके फ्रेंड चलते हैं लाप्टाप स्कीन की तरह बिचा हैं रन टेक्निकल यूटूब चैनल को सबस्क्राइब की बटन पर प्रेस करें गंटे की बटन पर प्रेस करें आल पर किलिक करें share and comment करें ओके फैंस आगर लाप्टाप स्कीन की तरह अब मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको कीवड फाइंड करना है फाइंड के सुरू आपको किसके इस प्लेट फॉर्म में आपको कीवड को रिसर्च करना चाहिए क्या होता है निव ब्लॉगर आता है आप अपने कीवड किसी भी कीवड को लिता है और आपको अनलेसिस नहीं करता और कोई कीवड प्लानर को कीवड डिसर्च टूल्स को यूज नहीं करता जैसे अभी ह्रेट से मेर है और गूगल कीवड प्लानर है उबर सजेस्ट है हर एक प्लेटफॉर्म का अलग-अलग अनलेसिस डीटा आता है जो एक प्उलेटा देटा आता है वह हओ एच रइफ एंड गुगल कीवट प्लानर और आपका सेमिंट में भी सो होता है काफी अच्छा डीटा एंड आपको पहले keyword को find करना है keyword को low competition keyword को find करना है उसमें आपको search volume देखना है and SEO difficulty पर research करना है फिर आपको chrome पर जाकर उस पर analysis करना है कि उस पर कैसा डी आपको उस पर पहले analysis करना है उस competitor की website पर जाके उसका आपको domain name को copy करना है उसका spam check करना उसका dnpa check करना है spam आपको कैसे चेक करना उसकी वीडियो में आई बटन पर देदूँगा आप वहां से जाके देख सकते हैं ओके फैंस आपको सभी चीच चेक करने के बाद आपको find करना अपने keyword को keyword को कैसे find करना मैं आपको बताऊंगा आप keyword को enter करेंगे आप मैं enter कर लेता हूँ लव calculator लव calculator है यह तूल्स कीवर्ड आपको किस कापको माइंड में जो भी कीवर्ड आता है आप उसको पहले analysis करने research करने keyword tools हो में and काफी सारे free tools है मैं उसकी वीडियो भी आई बटन पर देंदूगा आपको free tools को कैसे यूज करना है एंड आपको हर एक point डिटेल में उस वीडियो में आप वहांस जाके देख सकते हैं ओके फैंस यह है लव calculator मैं कीवर्ड को कॉप्य करता हूं सबसे पहले आपको मैं आपको दिखाता हूं कि आपको उबर सजेश्ट में कैसे analysis करना उबर सजेश्ट को कॉपी यहां पर आपको link करन पेश्ट करना यहां पर आप country सबकरेंगे तो मैं यहां पर आपके सामने यह पूरा ओबर विवा गया के वर वर विवा लव केल्कुलेटर इसका सर्च वोलूम है 74,000 एन आएस्यो डिफिकल्टी एफ और वन पैल डिफिकल्टी एवन इसी एए एन सीपीसी इसका है इंडिया करंशी पर है 999 िरुपेश एंड आइंड आ मयक्रण तैं नैटीन रोपी Rivers अंद uh-IZ आपका यह पूरा चाह purity को साबिपर क्या है स्थकुक्त कुछ दिखा रहा है हिए देखो फैंस आपके सामने सब कुछ दिखा reaching किस website सबसे आंगे चल रही टॉप में आपको यह भी competitor website भी दिखा रही है यह देखो फ्रेंस एंड यह यह होगा hrefs का data है एंड इसका आप search volume भी चेक कर सकते हैं उसका इस search volume है एंड लब calculator 70,000 74,000 आपके सामने दिख रहा है ओके फ्रेंस इसका cpc भी अच्छा है एंड इसी keyword को आपको copy करना है फिर आपको मैं चेक करके दिखाता हूँ google keyword planner पे and discuss new keyword पर click करेंगे तो आपके सामने यह interface open होगा आपको इस keyword को यहाँ पर paste करना है तो आपके सामने यह get reject पर click करना है यहाँ पर आप पर enter और domain name को भी use कर सकते हैं मैं यहाँ पर get reject पर click करता हूँ आपके सामने इंटरफेस open हो जाएगा आपको यहाँ पर पूरा डेटा सो होगा यहाँ पर लिखा है अगस्त दोहजार उन्नी से जुलाई दोहजार बीस तक आपके पास डेटा यहाँ पर आपका sub keyword है और calculator lab calculator ringtone ringtone maker आपके सामने इस sub keyword है और रियल lab calculator इसका यह आपको search volume दिखा रहा है मंत्री search volume दिखा रहा है competition दिखा रहा है and ad impression दिखा रहा है tab and pages account status आपके सामने दिखा रहा है यहाँ पर आपको cpc and यहाँ से भी analysis कर सकते हैं इसको आपको full कैसे यूज करना उसकी वीडियो में आई बटन पर देदूगा आप वहां जाके देख सकते हैं कि आपको इसमें campaign को कैसे create करना है कैसे आपको add run करनी है कैसे आपको google ads को use करना मैं आपको इसमें full tutorial में आपको प्लार में आपको से ओकर करके दिखा है यहाँ पर आपको location इसका search network Google है एंड यहाँ पर आपको monthly score दिखा रहा है पूरा आप इसका भी use असानी से कर सकते हैं plan and overview भी कर सकते हैं आप इसका you plan in empty है okay friends आपको किसमें Google Google keyword planner पर आपको कैसे research करनी है आपके पास inquiry data आगया ओके फ्रेंस जब भी आप यह स्थर्ड थर्ड है सिमर जो आपको इसमें चेक करना है कि डीए एन पीए उसका website का जो भी आपकी website है competitor की यह देखो फ्रेंस आपने डाला love calculator जो website जिस website का domain name टॉप पर rank कर रहा है उसका आपको पहले डीए एन पीए को चेक करना है उसकी बैक लिंग कहां से आ रही है उसका मतलब कितनी बैक लिंग जनरेट करने के बादा यह टॉप पर टॉप लेवल पर पहुंचा है आपको इसको सब कुछ चेक करना है ओके फैंस यह हो गया love calculator the love calculator इसका domain name को copy करना है इसको open करना है इस calculate इसको copy करना है ओके फैंस blogger पे love calculator कैसे host करना है कैसे आपको इसमें sticky add लगानी है कैसे आपको इसको use करना उसकी वीडियो में आई बटन पर दे दूँगा आप वहां से जाके देख सकते हैं एक मैंने आपको free app course provide कि यह love calculator script code से है उसमें मैंने खुछ से code किया आप उसमें incorporate code नहीं है user friendly है mobile friendly है and responsibility themes है और के फैंस आप इसको मैं आपका spam check करके दिखाता हूं कि यहां पर check पर click करेंगे कि यहां पर आपको चेक करना है कि यह दो को फैंस डीएस का 53 एंड डीएस का 53 एंड पी इसका 44 है इसका जो 11 परसेंट हो गया ओके फैंस यह हो गया आप इस पर click करेंगे ओके फैंस आपको सिमर पे love calculator का जो keyword है इसमें आपको analysis करना है वो फ्री में आप इसको यूज कर सकते हैं उसकी वीडियो में आई बटन पर देंदूगा आप आँज जाके देख सकते हैं इस keyword को copy करना है यहां पर paste करना है यहां पर research पर click करना है search जहां keyword आपको select करना है keyword overview ओके फैंस यह देखा फ्रेंट्स आपके सामने इसमें search volume भी दिखा रहा है और आपके सामने keyword difficulty भी दिखा रहा है ग्लोबली कितना search volume है result and cpc erp आपके सामने सो हो रहा है trending bird trending बड़ यह कप किस टाइम पर किस position पर trending बड़ पर चला है love calculator and keyword आपके सामने total volume दिखा रहा है one eight five point four case का search volume है keyword का okay friends यह पूरा आपको सामने keyword इसका आपका सो हो रहा है keyword यह किस-किस keyword पर आपका search volume आ रहा है कितना search volume है love calculator real love calculator hello okay friends आपके सामने सेवर का पूरा equally आपके सामने यह real data सो हो रहा है love calculator keyword का आपको हर एक जो भी आप keyword को find कर रहा है आप इस टाइप से keyword को पहले find करेंगे उसके बाद आप इस पर काम करना work करना start करेंगे क्या होता है काफी लोग blogger पर आ जाते जो new blogger रहता है blogger पर आ जाता है वह काम करना start कर देता है काफी मैनत करता है SEO करता है बहुत कुछ करता है उसके बाद अपनी website rank ही नहीं होती फिर वह आप demotivate होके आप blogging छोड़कर चला जाता है इसलिए जो भी आपको work start करना है जो भी आपके पास idea and keyword आता है उसको पहले analysis करके find करना है find करने के बाद उस पर work करना है worker कैसे करना है blogger पे top 10 website के बारे में बता है उसकी वीडियो में आई बटन पर दे दूँगा उसको जाकर देख सकते हैं मैंने आपको detail में बताया है कि कैसे आप blogger पे अगर new blogger है तो आप उसमें कैसे designing करेंगे कहां से आप image download करेंगे कैसे आपको image create करना है कैसे आपको Google search console में डाला है उसको मैंने आपको detail में बताया आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं ओके फैंस यह हो गया आप सिमर में आपको data दिखा दी देख सो गया एंड आप इसका domain name भी analysis कर सकते हो keyword analysis भी कर सकते हैं keyword analysis में आता है overview keyword में keyword में magic tools भी है keyword manager manager भी है आप काफी सारी चीज़ेस को use करके इसमें work start कर सकते हैं पहले आप अपना keyword को find करेंगे ओके फैंस यह हो गया tools अब में आपको चलते हैं chrome पर के chrome पर अपने keyword को कैसे analysis करना है कैसे check करना है किसमें score है कितना search volume आ रहा है कितना search है कितने लोग बर कर रहे हैं क्या क्या है इसमें कितने कितना search volume में इसमें आपको काम करना चाहिए कितना ओके फैंस यह हो गया अब आपको मैं इसको close कर देता हूं यहाँ पर आपको नेश टैब open करना है ओके फैंस आपको अपना keyword इंटर करना है आप पूंटर करना है ओके फैंस आपके सामनी यह सो हो गया इसका आपके सामनी result आवाउट दिखा रहा है result and आपके सामनी result so कर रहा है जीरो पॉइंट थ्री सेवन सेकेंड ओके फैंस जीदे कफैंस 60 62 कोड़ोर 30,000,000 इसका रजल्ट है अगर आपको यहां पर डबल कुटेशन का यूज़ करना है अगर आपको यहां पर 50,000 से कम होता है तो आप उस कीवर्ट पर वर्क कर सकते हैं यहां पर लिखा है 60,70,000 आपको इसका रजल्ट सो हो रहा है तो आपको इसको पहले आपको जो भी कीवर्ट फाइन करना उसका अबाउट सर्च रजल्ट या 70,000 या 50,000 से कम होना चाहिए आप उसमें वर्क करेंगे आप उसमें वर्क करने के बाद आप एक और अनलिसिस करेंगे आपको अनलिसिस करना है आपको यह चेक करना है कि यहां पर आपको चेक करना है कि यह वैबसाइट कहां पर होश्ट है क्या है यह website blogger पे ऊष्च है या wordpress पर ऊष्च है आपको सब को च 기억 करना है यह सबी website blogger पे ऊष्च है ओपके friends तो आपको यहां पर इसमें work नहीं करना आपको चेक करना जो भी आप keyword इंटर करो keyword को find करो उसको Psalm पर इंटर करके उसको पहले यहाँ पर जो आपके सामने है प्रीवियस दिखा रहा है नैश्ट आपको हर एक five five step तक आपको चेक करना है कि इस पर आपकी website कहां कहां पर keyword किस keyword पर rank कर रही है अगर आपके सामने है second page में third page में other website का आपको URL दिखता है जो आपकी requirement है love calculator user की requirement है love calculator अगर आपने first step में तो आपको love calculator आगया 10 URL आपने फिर second step पर गए तो आपको आगया 10 love calculator अब जब third step पर जाओगे तो आपको other website की link मिलेगी जो आपको उसमें love calculator नहीं है कोई article आपका rank होता रहता है इसलिए आपको उसे keyword को find करना है क्या काफी लोग तो blog और या wordpress में host कर देते तो काफी लोग keyword को enter कर देते उस keyword पर उसकी website rank होती है तो वह उसकी position third and fourth, fifth, six, seven, eight position पर रहती है pages की position पर रहती है Okay friends, आपको इस टाइब से पहले चेक करना है अगर आपने जो भी keyword find किया उसका blog spot चेक करना है कि वो website यूराला है फर्स्ट पे ब्लॉग स्पॉट पे हैं कि कोई sub domain पे अगर वो कोई sub domain पे है तो आप उस पर work कर सकते हैं and second page पे भी जाके आप देख सकते हैं अगर उस पे भ website को rank कर रहा है तो आप उसमें 100% rank हो सकते हैं okay friends मैं ऐसी blogger wordpress practical वीडियो लेके आता रहता हूं इसलिए जो red color की subscribe button उसको press कर रहा है बैर icon को प्रेस कर रहा है share and comment कर आगर आपको जो भी doubt हो comment box वर पूछ सकते हैं मैं आपकी 100% help करूँगा okay friends वीडियो को last time देखने के लिए धन्यवाद